हाय एवरीवन, मैं हूं मोहित गोयल और आप देख रहे हैं tipsntricksguru. आज हम अपने इस वीडियो में आपको G S T R three B prepare करना बताएंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट Return है जिसके बारे में सब लोग नहीं जानते हैं। उनके लिए जान लेना ज़रूरी है कि सबसे पहली जो Return जाएगी वो GSTR-3B जाएगी। हम अभी तक ये सोच रहे होंगे कि G S T R one Return prepare करनी है सबसे पहले, उसका ऑनलाइन पोर्टल पे वो Return भी अवेलेबल हो गई है, लेकिन सबसे पहले जो Return जाने वाली है वो है GSTR-3B। तो ये समझते हैं कि इसमें आपको कौन-कौन सा डेटा फिल करना होगा, कौन सी डिटेल्स आपको प्रिपेयर करके रखनी होगी इस Return को भरने से पहले। तो उसके फॉर्मेट को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट इसके अंदर आता है वो है G S T I N, यानी जिसकी Return फिल कर रहे हैं उसका G S T I N यहाँ पे आएगा और ऑटो पॉपुलेटेड उसका लीगल नेम यहाँ पर आ जाएगा। तो इससे साफ जाहिर है कि ये Return जो है वो ऑनलाइन फिल होने वाली है। इसके लिए भी आपको एक यूटिलिटी और ऑनलाइन फॉर्म अवेलेबल कराया जाएगा जो कि अभी लॉगिन में अवेलेबल नहीं है। इसके साथ साथ जो थर्ड पॉइंट है इसमें जो आउटवर्ड सप्लाईज और इनवर्ड सप्लाईज जो कि रिवर्स चार्ज इनके ऊपर tax आप पे कर रहे हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पर आएंगी, यानी जो आपने आउटवर्ड सप्लाई की हैं और वो सप्लाईज जो आपने इनवर्ड ली हैं अनरजिस्टर्ड से जिनके ऊपर या रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल है उनसे उनकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो सबसे पहले पॉइंट में आपको आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाईज दिखाना है जो कि ज़ीरो रेटेड और नील रेटेड या एग्जेम्प्टेड से अलग हैं। तो आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाईज में taxable value, integrated tax, central tax, state tax या यूनियन टेरिटरी tax और सेस, इस तरह से उसकी डिटेल आपको टोटल डिटेल यहाँ पे डालनी है। इनवॉइस वाइज डिटेल यहाँ पर नहीं आ रही है। उसके बाद बी पॉइंट में आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाईज जो हैं ज़ीरो रेटेड, यानी ज़ीरो रेट पे जो टैक्सेबल है उनकी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी जो कि पॉइंट ए में इंक्लूड नहीं की गई थी। सी पॉइंट में अदर आउटवर्ड सप्लाईज जो कि नील रेटेड है और एग्जेम्प्टेड हैं उनकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। और डी पॉइंट इनवर्ड सप्लाईज जो कि आपने रिवर्स चार्ज इनके ऊपर पे किया है 9394 में, तो वो डिटेल यहाँ पर आ जाएगी कि टोटल टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, integrated tax, C G S T, S G S T, U T G S T और सेस उसके ऊपर कितना है। और ई पॉइंट में आपको non G S T outward supplies, यानी जिनके ऊपर GST एप्लीकेबल ही नहीं है वो सप्लाई अगर कोई रजिस्टर्ड पर्सन करता है तो उसकी डिटेल भी आपको यहाँ फिल करनी होगी। तो इस तरह से आपकी आउटवर्ड सप्लाईज को पांच कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है और इन टोटलिटी आपको वो फिगर यहाँ शो करनी है। तो आप अपने सेल्स रजिस्टर को देख लीजिए, उसमें आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाईज की कैलकुलेशन हो जाए, ज़ीरो रेटेड टोटल सप्लाईज की वैल्यू कैलकुलेट हो जाए और नील रेटेड और एग्जेम्प्टेड गुड्स की टोटल वैल्यू क्या है वो आ जाए और रिवर्स चार्ज में आप जो tax पे कर रहे हैं उनकी डिटेल आ जाए और साथ साथ एग्जेम्प्टेड गुड्स आपके जो हैं वो उनकी डिटेल आपके सेल्स रजिस्टर से अवेलेबल हो जानी चाहिए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये डाटा कैसे आप गैदर कर पाएंगे अपने सिस्टम से, उसके लिए आप आज से तैयारी शुरू कर दें। उसके बाद 3.2 पॉइंट है, इसके अंदर आपने जो 3.1 में डिटेल्स फिल की हैं ए पॉइंट में, यानी ए पॉइंट में जो डिटेल हैं वो हैं आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाईज।
तो जो आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाई की हैं उसमें से आपको अनरजिस्टर्ड को, कंपोजिशन वाले पर्सन को और यूआईएन को जो आपने सप्लाई की हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पर अलग से शो करनी होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है supplies made to unregistered person, यानी जो आपने सप्लाई अनरजिस्टर्ड पर्सन को की है उसकी स्टेट के हिसाब से आ जाएगी। उसके बाद टोटल टैक्सेबल वैल्यू कितनी है और अमाउंट ऑफ इंटीग्रेटेड tax कितना है। तो यानी आपने इंटर स्टेट जो सप्लाई की है अनरजिस्टर्ड पर्सन को या कंपोजिशन टैक्स पेयर को या फिर यूआईएन होल्डर को, उनकी डिटेल्स आपकी यहाँ पे आ जाएंगी। उसके बाद सेकंड पॉइंट में है supplies made to composition tax payer person, यानी उसको जो आपने इंटर स्टेट सप्लाई की है कंपोजिशन वाले को वो यहाँ आएगी और उसके बाद यूआईएन होल्डर वाले को उसकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो प्लेस ऑफ सप्लाई के अकॉर्डिंग आपको यहाँ फिल करना है, तो अलग-अलग स्टेट वाइज आपको इसकी डिटेल यहाँ पर मेंटेन करनी होगी। लेकिन याद रहे कि ये इंटर स्टेट सप्लाईज़ के बारे में बात करता है, तो यानी इंटर स्टेट सप्लाईज़ इसके अंदर नहीं आएंगी। फिर पॉइंट फोर आता है जो कि एलिजिबल आईटीसी से रिलेटेड है। तो यानी अभी तक आपने जो डिटेल दी वो आउटवर्ड tax लाइबिलिटी से रिलेटेड थी, अब आपके पास ये इनवर्ड डिटेल्स है। यहाँ पर आपको इनवर्ड आईटीसी जिससे मिलने वाला है वो डिटेल आपको फिल करनी है। तो सबसे पहले इंपोर्ट ऑफ गुड्स के ऊपर जो इनवर्ड tax मिलने वाला है उसकी डिटेल आएगी, फिर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज से रिलेटेड tax की डिटेल्स आएंगी। उसके बाद जो इनवर्ड सप्लाई जिन पर रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल है और वन और टू में छोड़ के, क्योंकि इंपोर्ट करते टाइम ड्यूटी आपको पे करनी होती है तो उनकी डिटेल ऊपर ऑलरेडी आ गई है, तो यहाँ पर उसकी डिटेल नहीं होनी। तो inward supplies liable to reverse charge, पहले आपने उसे आउटवर्ड सप्लाईज के तौर पे दिखा दिया क्योंकि tax आपको आउटवर्ड पे करना था, अब यहाँ आप उसका क्रेडिट ले लेंगे। उसके बाद फोर्थ पॉइंट में इनवर्ड सप्लाईज फ्रॉम आईएसडी, यानी आईएसडी के थ्रू आपको कोई क्रेडिट ट्रांसफ़र हुआ है, इनवर्ड सप्लाईज हुई हैं, तो उसका डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। और इसके अलावा जो क्रेडिट बच जाता है वो ऑल अदर आईटीसी में फिफ्थ पॉइंट में रिपोर्ट होगा। अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर बी की। तो ITC reversed as per rule 42 43 of CGST rules. तो यहाँ पर 42 और 43 में इनपुट या इनपुट सर्विसेज और कैपिटल गुड्स पर कॉमन इनपुट रिवर्सल के रूल दिए गए हैं, यानी जो टैक्सेबल और एग्जेम्प्टेड दोनों में यूज़ होते हैं तो उनको कॉमन इनपुट रिवर्सल रूल के बेसिस पे रिवर्स किया जाएगा क्रेडिट, तो वो रिवर्सल यहाँ पे आ जाएगा। अदर रिवर्सल जो कोई अदर प्रोविजन की वजह से रिवर्सल हुआ है तो वो यहाँ होगा। जैसे 180 डेज़ का प्रोविजन है कि अपने अपने क्रेडिटर को 180 डेज़ में पेमेंट नहीं किया है तो आपको ने जो क्रेडिट लिया है उसको रिवर्स करना पड़ेगा, तो वो रिवर्सल यहाँ आ जाएगा। इसी तरह से कोई गुड्स डिस्ट्रॉय हो जाता है, फ्री गिफ्ट की तरह से बांट देते हैं, सैंपल की तरह बांट देते हैं, या फिर चोरी हो जाता है, तो इस तरह से जो आइटम रिमूव हो जाते हैं उनके ऊपर भी क्रेडिट रिवर्स करना है तो वो रिवर्सल भी यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा।
तो सी पॉइंट में एक नेट आईटीसी अवेलेबल हो जाएगा कि जो आईटीसी हमें मिलना था टोटल, उसमें से जो हमने रिवर्स कर दिया, बैलेंस जो बच गया वो हमारा आईटीसी अवेलेबल हो जाएगा। अब डी पॉइंट में आपको उन चीज़ों को भी डिस्क्लोज करना है जो कि क्रेडिट आपको अवेलेबल नहीं हो पाया, यानी इनएलिजिबल आईटीसी। तो सेक्शन 17 सबसेक्शन 5 CGST act का बताता है कि किस किस पॉइंट पे, किस किस आइटम पे आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो इस तरह से उसके स्पेसिफिकली उन पॉइंट्स के ऊपर जो क्रेडिट आपको नहीं मिल पा रहा है उसकी डिटेल आपको यहाँ देनी है, और इसके अलावा कोई अदर क्रेडिट जो आपको एडमिसिबल नहीं हो पा रहा है उसकी डिटेल भी आपको यहाँ फिल करनी है। तो आपके पास ये डेटा भी अवेलेबल होना चाहिए कि आपको किस चीज़ का कितना क्रेडिट अवेलेबल नहीं हो पा रहा है सेक्शन 17(5 के और इसके अलावा अदर कोई भी प्रोविजन में। इसके बाद बात करते हैं पॉइंट नंबर 5 की। तो यहाँ पे आपको इनवर्ड परचेजेस, यानी आपने कोई एग्जेम्प्टेड गुड्स ख़रीदा हो, नील रेटेड गुड्स ख़रीदा हो, या फिर किसी कंपोजिशन सप्लायर से मटेरियल ख़रीदते हैं तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर रिपोर्ट करनी होगी। तो इस फॉर्म में आपको सप्लाईज कंपोजिशन से, एग्जेम्प्टेड से और नील रेटेड, आपने कोई सप्लाई ली है वो इंटर स्टेट ली है या इंटर स्टेट ली है, वो वैल्यू यहाँ पर डिक्लेयर करनी है। और नॉन GST सप्लाईज कुछ ली हैं ऐसी जिनके ऊपर GST एप्लीकेबल ही नहीं है, उनकी वैल्यू यहाँ पर डिस्क्लोज करनी है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 6 की, जो आपको डिस्क्लोज करना है पेमेंट ऑफ टैक्सेस के बारे में। तो यानी यहाँ पर आपको दिखाना पड़ेगा कि कितने टैक्सेस पेबल थे, कितना आपने आईटीसी यूज़ किया, कितना tax आपने टीडीएस और टीसीएस की तरह, जो कि अभी प्रोविज़न लगे नहीं हैं लेकिन नेक्स्ट अभी लग सकते हैं, तो उनका कॉलम यहाँ पर अवेलेबल है कि टीडीएस या टीसीएस में कितना ऑलरेडी tax जमा हो चुका है और कैश में आपने कितना tax जमा कराया है, तो उसकी डिटेल आपकी यहाँ पे आ जाएगी। फिर सिक्स पॉइंट में ही सिक्स पॉइंट टू है, वहाँ पे टी डी एस और टी सी एस की क्रेडिट की डिटेल्स हैं, बट टी सी एस और T D S credit rules को डेफरमेंट कर दिया गया है, तो यहाँ पर वो डाटा अभी नहीं आएगा। इन सारे डाटा को फिल करने के बाद यहाँ पर लास्ट में एक वेरिफिकेशन होगा, डिक्लेरेशन होगा कि जो भी डिटेल्स भरी गई हैं वो प्रॉपर फिल की गई हैं, उनके true and fair picture present करती हैं। उसके बाद एक इंस्ट्रक्शन वहाँ पर दी गई है, वो इंस्ट्रक्शन ये है कि जो आप वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाईज दिखाएंगे पहले पॉइंट पे, वो वैल्यू होगी इनवॉइसेस की वैल्यू प्लस आपने कोई डेबिट या क्रेडिट नोट इशू किया होगा तो उसको एडजस्ट करना है, प्लस जो एडवांस के ऊपर भी लाइबिलिटी है तो वो एडवांसेस भी आपको सप्लाई में ऐड कर देने हैं, और जो एडवांसेस आपने इस मंथ में एडजस्ट कर लिए हैं वो आपके इनवॉइसेस माइनस हो जाएंगे। तो यानी नेट जो लाइबिलिटी, आउटवर्ड लाइबिलिटी रह जाएगी वो यहाँ पर रिपोर्ट करनी है, और वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाईज जो आप रिपोर्ट कर रहे हैं वो इस एक फॉर्मूले से कैलकुलेट हो जाएगी। तो इस तरह से आपकी ये डिटेल्स आपको फिल करनी है और इसी के बेसिस पे आपके फर्स्ट मंथ की जो GST का फर्स्ट मंथ है उसका जो tax लाइबिलिटी है वो डिपार्टमेंट को सबमिट होगी। अब यही जो डिटेल्स आपने फिल की हैं ये आपकी GSTR 3 जो आपकी जुलाई मंथ की Return यानी जो 15 सितंबर को G S T R three जाएगा उसका जो पार्ट बी होगा उसकी ये डिटेल्स आपकी डिटेल ये मैच करनी चाहिए। अगर कोई डिफरेंस होगा तो आपको वहाँ जाकर चेंज करना होगा और जो डिफरेंस आएगा टैक्सेस में जो यहाँ आपने कैलकुलेट किया और जो थ्री के अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो रहा है वो आपको डिपॉजिट कराना होगा और अगर एक्सेस जमा कराया तो आपको रिफंड हो जाएगा। तो यहाँ पर लेकिन एक रिलैक्सेशन दिया गया है कि अगर कोई डिफरेंस बचता है tax में तो आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट कोई भी पेनल्टी चार्ज नहीं होगी। तो आपको एक समरी Return फाइल करनी है जिससे आप tax कैलकुलेट कर पाएँ और डिपार्टमेंट को जमा कर पाएँ। तो इस Return के बारे में आपको हमने डिटेल प्रोविजन समझा दिए हैं, आप इसकी तैयारी कीजिए और टाइमली सबमिट कीजिए। साथ में ध्यान रखिए क्योंकि यहाँ पे कंप्लायंस रेटिंग सिस्टम है तो आपको अपने कंप्लायंसेस समय पे करने हैं जिससे कि आपकी रेटिंग बनी रहे। Thank you.